हेलो नमस्ते, मैं रेकी मास्टर क्रिस्टल हीलर आप सभी का 888 Healing में स्वागत करती हूँ। उम्मीद करती हूँ आप सब अच्छे होंगे। मेरा चैनल बेस्ड है रेकी क्रिस्टल तथा angel numbers पे। आज का मेरा विषय है यूनिवर्सल साइन या ब्रह्मांडीय संकेत। हमें कैसे पता चले कि ईश्वर, यूनिवर्स या डिवाइन एंजल्स हमें कोई मैसेज देना चाहते हैं, हमें कोई इशारा दे रहे हैं। तो जब भी आपको नंबर बार बार दिख रहा है उसके पीछे कोई ना कोई वजह या कोई ना कोई संदेश ज़रूर छुपा होता है। हम यूट्यूब पे देख के, कहीं से पढ़ के नंबर्स के बारे में जान तो लेते हैं कि इसका ये मतलब है, लेकिन जब भी आपको नंबर बार बार दिखे तो पर्टिकुलर आपकी कोई समस्या है, कोई परेशानी है आपके संबंधों को लेके, निजी जीवन में, कार्यस्थल में, बिजनेस में, या कोई नया प्लान कर रहे हो, कोई आपका डिज़ायर है, तो उन सबसे जुड़ के, उन सब के मुताबिक आपको कोई इशारा या कोई संदेश आपको मिल रहा है। जैसे कि आप किसी समस्या से जूझ रहे हो, आपको उसका कोई समाधान नहीं मिल रहा है, कोई उत्तर नहीं मिल रहा है, तो अचानक से आपको नंबर्स के साथ साथ ही आपके व्हाट्सएप पे, कहीं फेसबुक पे, इंस्टाग्राम पे कोई पोस्ट या कोई मैसेज उससे रिलेटेड आपको दिखेगा और आपको उसमें ही शायद आपके प्रश्न का उत्तर मिल जाए, ऐसा भी हो सकता है। तो नंबर के साथ साथ ये सब चीज़ें भी जुड़ जाती है जो आपको यूनिवर्सल मैसेज देती है। इसके अलावा एक और इशारा है कि आपको जो भी प्रॉब्लम, परेशानी या चिंताएं बहुत दिनों से जो चल रही थी, आप सो भी नहीं पा रहे थे, तो वो अचानक से गायब हो जाता है। आप अचानक से इतने रिलैक्स होने लगते हो या फिर उस बारे में सोचना छोड़ ही देते हो, तो ये भी एक इशारा है कि आपका कार्य सफल होने वाला है। ये यूनिवर्स का इशारा या फिर संदेश है नंबरों के साथ साथ। इसके अलावा एक और थोड़ा सुनने में अजीब है, लेकिन ये भी एक यूनिवर्स का मैसेज या संदेश ही है कि आपका कार्य जो चल रहा है उसमें अचानक कोई बाधा या विघ्न आ जाता है, कोई परेशानी आ जाती है, तो ये भी वो कार्य अच्छा होगा ही, इसकी और इशारा करता है। चाहे जो भी विघ्न या परेशानी आए वो निपट जाएगी और आपका कार्य अवश्य सफल होगा। वो कहते हैं ना कि अच्छे कार्य में विघ्न हजार, तो शायद इसीलिए ये कहावत बनी होगी कि इसके पीछे ईश्वर का कोई संदेश है कि कितने भी विघ्न आ जाए लेकिन आपका कार्य ज़रूर सफल होगा ही। जो लोग ट्विन फ्लेम जर्नी में हैं उनको भी अलग-अलग इशारे दिखते हैं नंबर के साथ-साथ। उनको बर्ड्स की पेयरिंग दिखती है, बटरफ्लाइज दिखते हैं, फेदर्स दिखते हैं, किसी एनिमल का जोड़ा दिखता है। तो ये सब भी इशारे हैं उन, उनकी यूनियन की ओर जाने के। जो लोग अपना काम अच्छे से कर रहे हैं उनके लिए भी ये इशारे मिलते हैं। उसके अलावा एक और इशारा नंबर्स के साथ आपको मिलता है, जैसे कि आप किसी चीज़ को लेके गिव अप कर रहे हो या उसे छोड़ना चाहते हो तो आपको कोई वर्ड्स दिखने लगते हैं कि कीप गोइंग, कीप कंटिन्यू, आपको बार बार दिखता है नंबर्स के साथ साथ। तो ये भी आपको एक मैसेज है कि आपको वो कार्य करना है, आप सफल होगे, आप गिव अप मत करो, उसे कंटिन्यू करो। अगर आपको फियर है या आप डर रहे हो तो आपको करेज शब्द बार बार दिखेगा कि आप हिम्मत रखिए, आप हिम्मत हारिए मत। तो अपनी समस्या के अनुसार आपको नंबर्स के साथ ये सब मैसेज भी दिखने लगते हैं। ये सब universal साइन है। जैसे कि आज मुझे ही सुबह एक मैसेज मिला कि मैं किसी चीज़ को लेके बहुत ज़्यादा जल्दबाजी में थी और ऐसा था बस मुझे कब मिल जाए, कब मिल जाए, जैसे सभी को होता है वैसे ही। और आज सुबह ही मुझे मैसेज मिला कि जिस चीज़ को पाने के लिए आप इतने जल्दबाजी में होते हो या समय से पहले जो आपको मिलता है या समय से पूर्व की जो इच्छा होती है वो कहीं ना कहीं आपके दुखों का कारण होता है। तो मुझे भी ये मैसेज के थ्रू आंसर मिल गया जिसके लिए मैं उतावली हो रही थी। और सबसे अच्छी बात तो यह है कि मुझे ये मैसेज ग्यारह ग्यारह को ही मिला, मतलब angel number के साथ मुझे मेरी समस्या का समाधान और उत्तर भी मिला। दोस्तों, आप एंजल्स के नंबर जब भी देखिए उसके इशारे, उसके मैसेज डिकोड करने की कोशिश करें और समझने की कोशिश करें, आपको ज़रूर समाधान मिलेगा और आपको ज़रूर अपने कार्य में सफलता मिलेगी और ईश्वर का साथ, आशीर्वाद और गाइडेंस मिलता ही रहेगा। दोस्तों, आज की मेरी कोशिश थी universal मैसेज या इशारे के बारे में जानकारी देने की। उम्मीद करती हूँ आपको पसंद आई होगी। मेरा चैनल देखने के लिए धन्यवाद। God bless you. I love you all. Thank you.